आप लोगों को साइद पता है कि बिग बॉस सीजन 11 बहुत जल्दी टीवी पर आएगा आज हम जानेंगे सल्मान खान एक एपिसोड क्या कितना चार्ज करने वाले है ज्यादा जानकारी के लिए इस लाल बटन को दबाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को दबाना न भूले एक दमफ्री है तो बोस्तों चलिए शुरू करते हैं सल्मान खान इंडिस्ट्री के सबसे महेंगे स्टार बन चुके हैं बिग बॉस 11 के जरिये सल्मान बंपर कमाई कर रहे हैं वैसे तो सल्मान खान के शो बिग बॉस सीजन रिंग 10 की TRP का हाल कुछ खास नहीं था लास्ट यर सल्मान के शो ने TRP चाट में काफी निराश किया था हाला कि सल्मान ने शो की TRP बढ़ाने के लिए हर जतन किया था लेकिन दर्शकों को घर के अंदर प्रियंका जग्गा और स्वामी उंका ड्रामा कुछ खास रास नहीं आया था। बिग बॉस के सीजन रिंग 9 का हाल भी कुछ ऐसा ही रहा था। सल्मान के शो को मौनी रॉय के शो नागिन ने पचार दिया था। कहा जा रहा था कि दो सीजन से लगातार गिर रही बिग बॉस की टीरपी को देखते हुए सल्मान को रिपलेस कर दिया जाएगा लेकिन लगता है बिग बॉस वालों को सुपस्टा सल्मान के बराबर का कोई स्टार नहीं मिला। तभी तो उन्होंने सीजन रिंग ग्यारह में भी सोतान को शो का होस्ट बना दिया। सल्मान को सीजन रिंग ग्यारह में लाने के लिए मूव मांगी रकम दी गई है। इस बार सलमान एक एपसोड शूट करने का ग्यारह करोड वसू रहे हैं हालाकि इस ग्यारह करोड में सलमान सेटरड़े और संडे दोनों दिन का शो होस्ट करेंगे जो की एक ही दिन शूट किया जाएगा हम आपको बता दे कि सलमान पिछले साथ साल से बिग बॉस को होस्ट कर रहे हैं सलमान ने सीजन 4 सेकंड सीजन 6 तक धाय करोड प्रती एपिसोड वसूले थे या बिग बॉस रिन साथ में सलमान ने अपनी फीस डबल कर दी थी हर एपीसोड में दबन खान को 5 करोड रुपे की कमाई हुई था सीजन रिन आठ में सल्मान अपनी फीस फिर बढ़ा थी सल्मान ने बिग बॉस रिन आठ के हर एपीसोड में 5 करोड की कमाई की थी इसी तरह Big Boss रिंग 9 के पर एपीसोड के लिए सल्मान ने 7 करोड लिये थे या Big Boss रिंग 10 के पर एपीसोड के लिए सुल्तान को 8 करोड मिले थे और अब सीजन रिंग 11 के लिए सल्मान चार्च कर रहे हैं हर एपीसोड के लिए 11 करोड रुपया यानि बिग बॉस के लास्ट सीजन की बैट टियपी का सल्मान की फीस पर नहीं पड़ा कोई असर अब देखना ये है कि क्या हर एपीसोड के लिए 11 करोड लेने वाले सल्मान का स्टडम इस बार टियारपी पर भी आएगा नजर